क्या आपने कभी ये सोचा है कि आप सोते सोते भी चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हो? अक्सर इस चीज़ को मैं क्यों रिपीट करती हूँ कि जब आप अफर्मेशंस का इस्तेमाल करते हो, आपके पास सुबह किसी भी चीज़ के लिए समय नहीं क्यों ना हो, कोई भी टेक्निक करने के लिए बिल्कुल आप बहुत बिजी हो, लेकिन मैं अक्सर कहती हूँ कि रात को सोने से पहले आप कुछ भी विजुलाइज़ करो, बेस्ट अफर्मेशन खुद के लिए दो, तब सो। ये फ़ोन स्क्रॉल करके सोना तो ठीक है, एक हैबिट ही बन चुकी है आजकल, लेकिन फिर भी अपने माइंड को या तो आप पॉजिटिव, अ, मेडिटेशन सुन सकते हैं या फिर कोई अच्छी सी म्यूज़िक सुन सकते हैं, अफर्मेशंस दे सकते हैं। मैं डेली रात को सोने से पहले, चाहे मैं कितनी भी लेट क्यों ना सोऊं, मैं कितना भी मोबाइल क्यों ना देखूं, लेकिन एक एक ऐसा पॉइंट आता है जब आपको लगता है कि आपको अब नींद आने वाली है, बिल्कुल अब आप सो जाओगे इस पॉइंट में, उससे कुछ मिनट पहले मैं बेस्ट अफर्मेशंस खुद के माइंड में रिपीट कर देती हूँ कि आज का दिन बहुत अच्छा था, कल का दिन आज से भी ज़्यादा बेस्ट होने वाला है। अफर्मेशन सोने से पहले बोलना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी के ऊपर आज वीडियो आया है। Neville Goddard कहते हैं कि आप सोते सोते भी चीज़ों को विजुलाइज कर सकते हो, अपने सपनों को मैनिफेस्ट कर सकते हो। तो ये किस तरीके से होगा, मेक श्योर आप वीडियो को एंड तक ज़रूर सुने। और if you want to take a personal session from me, personal session 299 rupees में अवेलेबल है, link in the description box below, सारी डिटेल उसमें ऐड कर दी गई है। Now let's jump into the today's topic. आज हम बात करेंगे कि कैसे आप अपनी नींद में चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हो। Neville Goddard की मदद से आप अपने सपने को साकार कर सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको इस पूरी प्रोसेस के बारे में समझाऊंगी जो आपके आसान तरीके से आपको ईजिली समझ में आ जाएगी। सबसे पहले आपको अपनी नींद से बिल्कुल थोड़ा पहले जब आपको लग रहा है कि आपको नींद आने वाली है, तब आप कुछ बेहतरीन अफर्मेशंस का इस्तेमाल करें। आप कुछ भी अफर्मेशंस चुन सकते हैं अकॉर्डिंग टू your situation. अपने दिमाग में एक इमेजिनेशन क्रिएट करें जैसे आप अपने सपने को जी रहे हैं, और इस अफर्मेशंस को पूरे बिलीफ के साथ बोलें। अब ये हो गया आपका फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप, आपको अपनी नींद में जब आप चले जाएंगे, बिल्कुल पूरी तरीके से आप खो जाओगे, तब आपको कुछ नहीं करना है, क्योंकि तब आप ऑलरेडी सो चुके होगे। लेकिन आपने जो फर्स्ट प्रोसेस की है अफर्मेशन और इमेजिनेशंस की, वो आपके लिए काम करना शुरू कर देगी, क्योंकि तब आपका सबकॉन्शियस माइंड पूरी तरीके से एक्टिव रहता है। जब आपने इस चीज़ को विजुलाइज़ कर लिया है, आपने अपनी अफर्मेशंस दे दी हैं, तो अब ये किस तरीके से काम करेगा। फॉर एग्जांपल, जैसे कि अगर आपको एक कार चाहते हो तो आप उस रंग को, उस कार की रंग को, उस कार के डिज़ाइन को, उस कार के मॉडल को पूरी तरीके से अपने इमेजिनेशन में उतार लीजिए। जैसे ही आप सोने वाले हैं, बिल्कुल आपको लग रहा है कि आपको नींद आने वाली है या फिर थोड़ा समय बचा है, थोड़ा मोबाइल चला लिया, म्यूज़िक सुन ली, म्यूज़िक सुनते सुनते आप इस चीज़ को बेहतर तरीके से इमेजिन कर सकते हो कि मुझे इस कलर की कार चाहिए है, इसका रंग ये होगा, इसका मॉडल ये होगा।
ये हो गई आपकी इमेजिनेशन और अफर्मेशन की शक्ति। उसके बाद सबसे फोर्थ स्टेप है, आपको Neville Goddard के प्रिंसिपल को समझना होगा। वो अक्सर कहते हैं जब हम अपने सपने को इमेजिन करते हैं तो हमें वो फीलिंग एक्सपीरियंस करनी चाहिए, हमें उस सपने को हकीकत में महसूस करना चाहिए। जैसे कि अगर आप अपने सपने में खुशी, सफलता, प्यार को महसूस कर सकते हैं तो आप उस सपने को अपनी लाइफ में ईज़िली मैनिफेस्ट कर सकते हैं। और जैसे ही आप सुबह सो के उठ के उठेंगे, आपके अंदर वो एक्साइटमेंट, वो फीलिंग, वो हैप्पीनेस, वो जॉय ऑलरेडी मौजूद रहेगा। आपको अपने सपने को पूरे करने के लिए सिर्फ एक एक्शन लेना बहुत ज़रूरी है। एक्शन क्या है? जैसे मैंने यहाँ पे कार का एग्जाम्पल दिया है कि आप अगर कार मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो आप सबसे पहले पता कर सकते हैं कि आपके बजट में कौन सी कार अवेलेबल है। शोरूम में देख सकते हैं क्या इस कलर की कार अवेलेबल है, क्या ये मॉडल अवेलेबल है। अगर आपके बजट में वो चीज़ आपको सामने नज़र आ रही है तो इट मीन्स यूनिवर्स आपके लिए काम करने लगा है और आपकी इमेजिनेशन पावर, आप जो चाहते हो वो चीज़ अपनी रियलिटी में उतार सकते हो। आप इस मोबाइल से मेरी आवाज़ सुन रहे हो, मैं इस वीडियो में अपनी आवाज़ दे रही हूँ। ये मोबाइल किसी ने तो इसका इमेजिनेशन की होगी, किसी ने तो विजुलाइज़ किया होगा, तब जाके अपन एक मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। विजुलाइजेशन की पावर बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए अब अगर आपको कुछ भी सपनों को हकीकत में चेंज करना है और आप बहुत बिजी हो अपने 24 घंटे की ज़िंदगी में, तो रात को सोने से पहले सिर्फ इमेजिन करो, सोचो कि आपको क्या चीज़ चाहिए, उसका रंग कैसा है, वो किस तरीके की चीज़ें आपको जो भी महसूस करना है। याद रखो, Neville Goddard अक्सर कहते हैं feeling is the secret. Affirmations को, विजुलाइजेशन को एकदम इस तरीके से महसूस करो कि वो चीज़ें आपकी लाइफ में ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं। That's it for today's video. See you soon in my next video, guys. God bless you all. Thank you for listening.